हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैंने golgappe का masala और golgappe का पानी घर में बनाया है, जो बहुत ही इजी तरीके से बनाया है और बहुत ही फटाफट बनकर तैयार होता है, साथ में बहुत ही टेस्टी है। तो इसके लिए मैंने धनिया पत्ती लिया है, इनको अच्छे से वॉश कर लिया और pudina पत्ती लिया है, इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और चार से पाँच मैंने Hari mirch लिया है। तो इन सबको हम मिक्स जार में डाल देंगे। तो तीनों को मैंने मिक्सी जार में डाल दिया। साथ में मैंने थोड़ा सा नमक लिया है, नमक हमें ध्यान से डालना है, बाद में भी डाल लेंगे, थोड़ा ही डालना है। और अभी एक गिलास मैंने पानी भर के लिया है। तो पानी आपको जितना चाहिए उतना पानी डाल सकते हैं, जितने आप golgappe का तैयार करेंगे पानी उस उतना हमें पानी डालना है साथ में। अब इसको हम छलनी से छान लेंगे। और कितना सुंदर इसका कलर आया है, बिल्कुल ग्रीन कलर आया है। और मैंने अभी एक छोटी कटोरी यानी कि तीन से चार चम्मच मैंने चीनी डालना है, थोड़ा सा नमक डालना है क्योंकि नमक मैंने पहले भी डाल दिया, और दो चम्मच मैंने Imli का पल्प डाला है। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर आप चीनी मीठा पसंद नहीं करते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और ये मैंने दो चम्मच jaljeera डाला है और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी को अच्छे से घोल लेंगे, जब तक चीनी हमारी घुलती अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। और अभी मैंने ये दो boiled aalu लिए हैं, एक मीडियम साइज़ प्याज लिया है, एक छोटी कटोरी मैंने उबले हुए चने लिए हैं। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर हमारे पास चने बॉइल्ड नहीं है तो हम दो सीटी उसी टाइम लगवा सकते हैं। ये खड़े खड़े रहते हैं, थोड़ा सा कम पकते हैं तो भी चना बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। और अभी इधर मैंने तेल को गरम कर लिया है। और ये जो golgappe मैंने डाले हैं तो ये मैंने बाज़ार से पैकेट आता है उसी से मैं इसको बना रही हूँ। ये बहुत ही अच्छे बन जाते हैं और बहुत ही फूले फूले बनते हैं। और आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। अब इन सबको मैंने प्लेट में रख लिया, साथ में masala रख लिया और ऊपर से हल्का सा इनको फोड़ेंगे, टच करेंगे और जो ये masala भरा है इसको अच्छे से फिल कर देंगे इसके अंदर। तो अभी सभी को मैंने भर लिया है और अब इसका पानी रख लिया। अब इन सबको हम अच्छे भर के ना पानी डालकर हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।